हेलो स्टूडेंट्स, मैं धनुश्री मैम आप लोगों को व्योम HINDI VYAKARAN पाठ दो वर्णमाला पढ़ाऊंगी। पाठ दो वर्णमाला अल्फाबेट। इस पनघट पर जल भर। अब समझिए, इस पनघट पर जल भर एक वाक्य है। यह कई शब्दों इस, पनघट, पर, जल और भर के मेल से बना है। इनमें से प्रत्येक शब्द वर्णों के मेल से बना है। इस, ई जोड़ स जोड़ अ, इस। पनघट, प जोड़ अ जोड़ न जोड़ अ जोड़ घ जोड़ अ जोड़ ट जोड़ अ, प न घ ट, पनघट। पर, प जोड़ अ जोड़ र जोड़ अ, पर। जल, ज जोड़ अ जोड़ ल जोड़ अ, जल। भर, भ जोड़ अ जोड़ र जोड़ अ। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाइयां हैं। इनके टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाइयां हैं, इनके टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं। भाषा की सबसे छोटी इकाई या ध्वनि वर्ण कहलाती है। भाषा की सबसे छोटी इकाई या ध्वनि वर्ण कहलाती है और इन वर्णों का व्यवस्थित समूह वर्णमाला कहलाता है और इन वर्णों का व्यवस्थित समूह वर्णमाला कहलाता है। अब हम आगे देखेंगे वर्णों के भेद। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर वर्ण, जिन वर्णों को बोलने में किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं ली जाती है उन्हें स्वर वर्ण कहा जाता है। इनका उच्चारण करते समय हवा मुंह से बिना किसी रुकावट के बाहर आ जाती है। हिंदी में कुल ग्यारह स्वर हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। फिर से अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। कुल ग्यारह स्वर हैं। व्यंजन वर्ण। जिन वर्णों को बोलने में स्वर वर्ण की सहायता लेनी पड़ती है, उन्हें व्यंजन वर्ण कहा जाता है। स्वर वर्ण हम किसी की सहायता, बिना किसी अन्य वर्ण की सहायता से बोलते हैं और व्यंजन वर्ण हमें स्वर वर्ण स्वर वर्ण की सहायता लेनी पड़ती है। इनके उच्चारण में हवा मुँह मुँह में कहीं ना कहीं से टकरा कर निकलती है। इनकी संख्या तैतीस है, थर्टी थ्री। ये हैं क, ख, ग, घ, उ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, मूर्धन्य, त, थ, द, ध, दंतन्न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, तालिबस, पेट काटा मूर्धन स, दंत स, ह। कितने हैं? कुल ये तैतीस व्यंजन वर्ण हैं। तो बच्चों, आज पाठ दो वर्णमाला में हम लोगों ने पढ़ा वर्ण, वर्णों के भेद, स्वर वर्ण, व्यंजन वर्ण। आप लोग घर पे स्वर वर्ण, व्यंजन वर्ण लिखकर अभ्यास कीजिए। हम आगे नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक अच्छे से अभ्यास कीजिए और स्वस्थ रहिए। Thank you.